बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा के लिए हिंदी का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन टेंथ का हिंदी VVI objective question final परीक्षा के लिए। तो पहला प्रश्न है, विष के दांत कहानी का मुख्य पात्र कौन है? विष के दांत के कहानी का मुख्य पात्र था खोखा, ऑप्शन नंबर सी सही है। झोपड़ी और महल की लड़ाई में अक्सर कौन जीतते हैं? तो झोपड़ी और महल की लड़ाई में अक्सर महल वाले जीतते हैं, ऑप्शन ए सही है। विष के दांत कहानी के रचयिता कौन है? Nanil Vilochan Sharma, option number B सही है। सीमा, रजनी, आलो, सेल्फी, आरती पांचों किनकी बहन थी? तो सेन साहब की, ऑप्शन नंबर डी सही है। किसके अनुसार सेनों ने सिद्धांतों को भी बदल लिया था? तो खोखा के अनुसार, ऑप्शन नंबर बी सही है। तो पहला प्रश्न है, मेघदूत का जर्मन में अनुवाद किसने किया था? मेघदूत का जर्मन में अनुवाद किया था मैक्स मूलर ने, ऑप्शन सी सही है। भारत से हम क्या सीखें क्या है? भारत से हम क्या सीखे क्या है? भाषण, ऑप्शन नंबर सी सही है। प्लेटो और कैंटो थे, प्लेटो और कैंटो थे तो मान्य दार्शनिक, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, दार्शनिक था। भारत से हम क्या सीखे पाठ गद्य की कौन सी विधा है? तो भाषण, ऑप्शन नंबर ए सही है। मैक्स मूलर के पिता का क्या नाम था? मैक्स मूलर के पिता का नाम था option A Wilhelm Muller, option A सही हो जाएगा। दारिस दारिस नामक सोने के सिक्के से भरा घड़ा किससे मिला था? तो ब्राउन हेस्टिंग, ऑप्शन सी सही है। किसके अध्ययन क्षेत्र में भारत के कारण नवजीवन का संचार हो चुका? नीति कथा, ऑप्शन बी सही है। सभ्य समाज की आवश्यकता क्या है? सभ्य समाज की आवश्यकता है श्रम विभाजन, ऑप्शन नंबर ए सही है। Who are Shudras किसकी रचना है? Who are Shudras किसकी रचना है? तो भीमराव अंबेडकर के, ऑप्शन नंबर सी सही है। भाईचारा का दूसरा नाम क्या है? भाईचारा का दूसरा नाम है लोकतंत्र, ऑप्शन नंबर बी सही है। श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है? श्रम विभाजन और जाति प्रथा का लेखक है Bhimrao Ambedkar, option number A सही है। आदर्श समाज स्वतंत्रता, समानता, संप्रभुता पर आधारित होगा, किसने कहा था? भीमराव अंबेडकर ने, ऑप्शन नंबर बी सही है। आधुनिक सभ्यता समाज, आधुनिक सभ्य समाज श्रम विभाजन को आवश्यक क्यों मानते हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, कार्य कुशलता के लिए, कार्य कुशलता के लिए।
नाखून क्यों बढ़ते हैं हिंदी की कौन विधा है? नाखून क्यों बढ़ते हैं हिंदी की कौन विधा है? तो ललित, ललित निबंध है। ऑप्शन ए सही है, ललित निबंध। हम बार बार नाखून क्यों काटते हैं? हम बार बार नाखून क्यों काटते हैं? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, बारवार्ता समापन हेतु। लेखक के अनुसार मनुष्य के नाखून किसके जीवंत जीवंत प्रतीक है? पार्श्विक वृत्त के। छह नंबर प्रश्न है, सहजात वृत्तियों किससे कहते हैं? तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, अनजान समवृत्तियों को। ललित निबंध है, ललित निबंध है तो सात नंबर का ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। नाखून क्यों बढ़ते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचिता पाठ है। नाखून क्यों बढ़ते हैं? नाखून प्रतीक है पार्श्विक वृत्त, ऑप्शन ए। बहादुर अपने घर से क्यों भागा था? बहादुर अपने घर से क्यों भागा था? मां की मार के कारण, ऑप्शन सी सही है। अमरकांत लिखित कहानी का नाम है, अमरकांत लिखित कहानी का नाम है बहादुर, ऑप्शन नंबर डी सही है। बहादुर का बाप कहाँ मारा गया था? बहादुर का बाप कहाँ मारा गया था? युद्ध में, ऑप्शन ए सही है। बहादुर से मार खाकर भैंस भागी भागी किसके पास चली आई? माँ के पास चली आई। बहादुर को लेखक के घर कौन लाया था? बहादुर को लेखक के घर लाया था उनका साला, ऑप्शन बी सही है, लेखक का साला, ऑप्शन बी सही है। बहादुर पर कितने रुपए की चोरी का इल्जाम लगा था? बहादुर पर कितने रुपए का चोरी का इल्जाम लगा था? तो ग्यारह रुपए का, ऑप्शन नंबर बी सही है। बहादुर पर ग्यारह रुपए का चोरी का इल्जाम लगा था। बिरजू महाराज की विख्याति किस रूप में है? बिरजू महाराज की विख्याति किस रूप में है? तो नर्तक के रूप में, ऑप्शन ए सही है, नर्तक के रूप में। हलकरों का अर्थ होता है, हलकरों का अर्थ होता है संदेशवाहक, ऑप्शन बी सही है, संदेशवाहक। पंडित बिरजू महाराज लखनऊ घराने की किस पीढ़ी के कलाकार हैं? तो सातवीं पीढ़ी के, ऑप्शन बी सही है। पंडित बिरजू महाराज डॉट डॉट साल के थे तभी उनके पिताजी का देहांत हो गया। तो साढ़े नौ साल में पंडित बिरजू महाराज का पिताजी का देहांत हो गया था, साढ़े नौ साल में। जीत जीत में निखारता हूँ पाठ की विधा है साक्षात्कार, ऑप्शन ए सही है। बिरजू महाराज खुद को किसका सरगित मानते थे? तो पिता का, ऑप्शन ए सही है। पंडित बिरजू महाराज का जन्म कहाँ हुआ था? लखनऊ में, ऑप्शन बी सही है।
पंडित बिरजू महाराज का जन्म कब हुआ था? तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, चार फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को। परंपरा का मूल्यांकन के रचनाकार है तो रामविलास शर्मा, ऑप्शन ए सही है। अस्मिता का सही अर्थ है, अस्मिता का सही अर्थ है पहचान या अस्तित्व। परंपरा का ज्ञान किनके द्वारा आवश्यक है? तो ऑप्शन सी, जो लकीर के फकीर न होकर क्रांतिकारी साहित्य की रचना करे। निराला की साहित्य साधना के रचनाकार है तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, रामविलास शर्मा। जातीय अस्मिता की दृष्टि से इतिहास का प्रवाह कैसा है? अविच्छिन्न, ऑप्शन बी सही है।